Hello friends, welcome to my YouTube channel right to education. मैं हूं तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं UP DElEd 2022 के बारे में। तो देखिए, UP DElEd 2022 के आवेदन की अंतिम तिथि जो है वो बढ़ा दी गई, जो कि आपको पता है कल ही जो है इसका लास्ट डेट था, मतलब 6 जुलाई को जो है फॉर्म भरने की अंतिम तिथि था, जो कि कल ही हमने बताया था कि इसका लास्ट डेट बढ़ेगा, जो कि 20 जुलाई से आपका आगे ही जो है इसका लास्ट डेट जो है वो जाएगा। तो यहाँ पर बता दें कि यदि आप DElEd 2022 में करना चाहते हैं और अपना फ्यूचर और पैसा दोनों बचाना चाहते हैं तो आप जो है चौदह जुलाई दो हज़ार बाईस के बाद ही जो है आप फॉर्म भरिएगा। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, आगे जो है वो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। तो पीएनपी के द्वारा विज्ञप्ति भी जारी कर दिया गया, जो कि आप यहाँ पर विज्ञप्ति देख सकते हैं। यहाँ पर जो विज्ञप्ति है इसमें डेट बढ़ाने को लेकर है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर जो आपके फॉर्म भरने का मतलब रजिस्ट्रेशन करने का लास्ट डेट जो है वो आपका पच्चीस जुलाई है, जो कि हमने कल ही बताया था कि बीस जुलाई से आगे ही जो है वो आपका डेट बढ़ेगा। तो यहाँ पर पच्चीस जुलाई तक जो है वो आपको रजिस्ट्रेशन करना है। बाकी शुल्क जमा करने की तिथि जो है वो एक दिन और अधिक है, मतलब शुल्क जमा आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो छब्बीस तारीख तक आप शुल्क जो है वो जमा कर सकते हैं। प्रिंट आउट एक दिन आगे तक मतलब सत्ताईस जुलाई तक जो है वो आप प्रिंट निकाल सकते हैं, जो कि हम सिर्फ और बात करें चौदह जुलाई तक ही, मतलब चौदह जुलाई के बाद जो है वो आप फॉर्म भर सकते हैं, जो कि उसके बाद भी जो है वो आपके पास पच्चीस दिन, मतलब आप समझ सकते हैं कि छः दिन इधर पाँच दिन उधर, मतलब आपके पास दस ग्यारह दिन का जो है वो आपके पास टाइम जो है वो बचेगा। तो यहाँ पर जो है वो आप बहुत अच्छे तरीके से भर सकते हैं, जो कि यहाँ पर नीचे बताया गया है कि ऑनलाइन ही आपको फॉर्म भरना है, इसके अलावा किसी भी माध्यम से जो है आपका फॉर्म जो है वो सबमिट नहीं होगा। तो अब देखिए, हमने इसके बारे में आपके लास्ट डेट के बारे में बता दिया कि पच्चीस जुलाई जो है वो लास्ट डेट है आपके रजिस्ट्रेशन करने का, मतलब फॉर्म भरने का। हम यहाँ पर क्यों कह रहे हैं कि आप चौदह जुलाई के बाद ही जो है वो, वो आप अपना फॉर्म भरिएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या है कि चौदह जुलाई को जो है वो इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो है वो डेट पड़ा है, डेट उसका पड़ा है। आपको पता है कि UP टीटी जो दो दो हज़ार इक्कीस का रिजल्ट था, इसमें जो है वो DElEd की तरफ से केस किया गया था कि बीएड कैंडिडेट को जो है वो प्राइमरी में मतलब कक्षा एक से पाँच तक के लिए जो है वो एलिजिबल न किया जाए। और ये जो मामला था वो आपके राजस्थान हाई कोर्ट के अधीन जो मतलब जो ऑर्डर था उसी ऑर्डर को लेकर जो है वो इलाहाबाद हाई कोर्ट में भी जो है वो ऑर्डर सबमिट किया गया। और जो राजस्थान हाई कोर्ट का ऑर्डर था वहीं जो है वो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी ऑर्डर माना और ये जो है वो दे दिया एनसीटी को रिपोर्ट सौंपने के लिए कि एनसीटी जो है वो रिपोर्ट सौंपे, क्योंकि आपको पता है कि एनसीटी के आधार पर ही जो है वो हर एक स्टेट को इसका रूल फॉलो करना पड़ता है। और एनसीटी ने ही जो है वो 2018 में बीएड को प्राइमरी में एलिजिबल किया था। तो अब यहाँ पर क्या है कि राजस्थान हाई कोर्ट ने एनसीटी का आदेश जो था, जो मतलब एनसीटी ने दो हज़ार अट्ठाईस, दो हज़ार अठारह में जारी किया था कि बीएड वाले प्राइमरी में एलिजिबल रहेंगे, तो राजस्थान हाई कोर्ट ने क्या किया कि इस एनसीटी के आदेश को जो है वो खारिज कर दिया और राजस्थान से जो है बीएड वालों को प्राइमरी से बाहर कर दिया। और वहीं के सेम टू सेम जो है वो आपके UP गवर्नमेंट में भी हो गया। और UP गवर्नमेंट जो है वो बीएड मतलब सबका ही जो है वो आपको पता है कि UP टीटी 2021 का प्रमाण पत्र जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट मिलता है डाइट से, मतलब जो जिला प्रशिक्षण संस्थान होता है वहाँ से, तो अभी तक नहीं आया। और आपको पता है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जो है वो रिजल्ट पर रोक लगा दिया है कि जब तक एनसीटी मामला सॉल्व नहीं होता है तब तक जो है वो रिजल्ट रोका रह, रोका रह जाए और बीएड वालों का जो है वो प्राइमरी का रिजल्ट जो है वो ना जारी किया जाए। ऐसा आपने देखा होगा। हालांकि अभी तक किसी का रिजल्ट जो है वो नहीं आया है, लेकिन इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यही कहा है कि बीएड को प्राइमरी में एलिजिबल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा ये बताएगा एनसीटी।
और एनसीटी जो है वो अपना रिपोर्ट सौंपेगा चौदह जुलाई 2022 को इलाहाबाद हाई कोर्ट में कि हम बीएड वालों को प्राइमरी में एलिजिबल करेंगे या फिर नहीं करेंगे। मान लीजिए एलिजिबल कर देते हैं तो नॉर्मल सी बात है बीएड को यदि प्राइमरी में एलिजिबल हो जाता है तो आप अपने खुद से समझिए कि आप DElEd करके क्या करेंगे। आखिर में आप DElEd करके क्या करेंगे, कोई आपको फ़ायदा नहीं है। DElEd में ऑलरेडी जो है वो इन साल जो है वो साठ हज़ार ही एडमिशन हुआ है, मतलब अभी तक साठ हज़ार ही फॉर्म भरे हैं। मान लीजिए एक लाख तक फॉर्म भरेंगे और एक लाख लोग फॉर्म भरेंगे तो मान लीजिए पचास से साठ हज़ार ही लोग एडमिशन लेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग गवर्नमेंट DElEd कॉलेज में जाना चाहते हैं जो कि उनको मिल नहीं पाएगा तो ऑलरेडी छोड़ देंगे। और जो टोटल सीट है UP गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट और private school, private DElEd college दोनों को मिलाकर जो है वो दो लाख बयालीस हज़ार से भी अधिक जो है वो DElEd के सीट हैं। और अभी तक जो है अब वर्तमान की बात करें तो सिर्फ साठ हज़ार ही जो है वो अभी तक फॉर्म सबमिट हुए हैं। तो आप एक तरीके से समझ, समझ सकते हैं कि एनसीटी अपना रिपोर्ट सौंप देती है कि हम बीएड को जो है प्राइमरी में एलिजिबल करेंगे, तो आप नॉर्मल सी बात है आपको DElEd करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि बीएड आप करेंगे तो एक से लेकर ट्वेल्थ तक फ़ायदा होगा। ट्वेल्थ में हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ट्वेल्थ में पीजी का डिग्री लगता है, लेकिन डी जो बीएड का किया रहता है उसको नंबर का भरांक मिलता है। फिर उसके अलावा भी बीएड के बीएड आप किए हैं तो उसके अलावा भी आपको बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी जो है आपको मतलब देखने को मिलता है। आप खंड शिक्षा वगैरह अधिकारी इसमें भी जो है आप फॉर्म अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। तो इसलिए मुझे नहीं लगता कि आपको DElEd करने का कोई फ़ायदा है। और मान लीजिए यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर हम बता दें कि बीएड को एनसीटी बोल देता है क्योंकि राजस्थान हाई कोर्ट ने फैसला सुना है कि हम बीएड को प्राइमरी में एलिजिबल नहीं करेंगे, तो नॉर्मल सी बात है हाई कोर्ट फैसला इतना उस तरीके से नहीं है कि अपने मन से जो है वो फैसला सुना दिया, कुछ ना वो सोचा विचारा होगा, कुछ उसके पास डॉक्यूमेंट्स होंगे तभी जो है, या फिर कुछ उसके पास पक्ष होंगे राजस्थान हाई कोर्ट के पास, तभी जो है राजस्थान हाई कोर्ट ने जो है वो बीएड को प्राइमरी से जो है वो बाहर कर दिया है। तो इसलिए अब मान लीजिए कि बीएड को यदि राजस्थान हाई कोर्ट ने प्राइमरी से बाहर कर दिया है और वही फैसला जो है एनसीटी बोल देता है कि ठीक है हम जो है वो प्राइमरी से जो है बीएड कैंडिडेट को बाहर कर देते हैं, तब आपके लिए जो है वो DElEd जो है आप समझ सकते हैं जितना स्टार लगाएंगे उतना जो है वो आपके लिए बेनिफिट्स होगा, क्योंकि DElEd यदि प्राइमरी में एलिजिबल हो जाता है तो कक्षा आप एक से लेकर आठ तक तो टीचर बन पाएंगे। पहले भी आप DElEd से बन पाते थे, लेकिन यहाँ पर क्या है कि बीएड वालों का जो है वो संख्या कम हो जाएगा, इसलिए कंपटीशन थोड़ा सा कम होगा। एक नॉर्मल तरीके से मोटे तौर पर जो है आप इस तरीके से जो है वो समझ सकते हैं। तब आपको जो है वो DElEd करना बहुत ही बेनिफिट्स होता है, बेनिफिट होगा, क्योंकि आपको पता है कि सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी आती है वो कक्षा एक से लेकर पाँच तक ही क्लास की, मतलब उत्तर प्रदेश में प्राथमिक की ही सबसे ज़्यादा वैकेंसी आती है, क्योंकि आपको जूनियर का कभी गवर्नमेंट पे वैकेंसी देखने को मिलेगा ही नहीं, क्योंकि जो प्राइमरी के टीचर हैं वहीं जो है प्रमोशन होकर कक्षा छः से आठ तक के लिए मतलब जूनियर में टीचर बन जाते हैं। बाकी हाई स्कूल में थोड़ी बहुत वैकेंसी आती है और वो भी आपको पता है कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होता है, तो उसमें भी अलग अलग सब्जेक्ट वालों के लिए थोड़ा बहुत वैकेंसी जो है वो आपको मिलती है। फिर उनसे में उसमें जो है वो आपके बालक वर्ग और बालिका वर्ग इसमें जो है वो आप छड़ जाते हैं। तो एक तरीके से आप समझेंगे तो सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी आती है वो आपके उत्तर प्रदेश में प्राथमिक में ही जो है वो आपको वैकेंसी देखने को मिलेगा।
तो इसलिए हम यही कह रहे हैं कि आप एनसीटी का जो एनसीटी रिपोर्ट सौंपेगी जो कि 14 जुलाई को, तो 14 जुलाई तक आप वेट कर लीजिए, उसके बाद ही जो डिसीजन होगा इलाहाबाद हाई कोर्ट जो है वो एनसीटी के आधार पर जो है बीएड को प्राइमरी में शामिल करता है या फिर बीएड वालों को शामिल नहीं करता है, उसके बाद भी बाद ही जो है आप अपने से सोच विचार कर जो है वो आप फैसला लीजिएगा। अब ज, और जब एनसीटी का फैसला आएगा और जो जब एनसीटी अपना रिपोर्ट सौंपेगी चौदह जुलाई को इलाहाबाद हाई कोर्ट में, और इलाहाबाद हाई कोर्ट जो भी डिसीजन देगा तो उसके बाद भी जो है वो हम डिस्कस करेंगे कि आप जो है वो DElEd करें या फिर बीएड करें, जो भी फैसला होगा उस फैसले के बाद। लेकिन यहाँ पर क्या है कि चौदह जुलाई आपके पास टाइम है, जो कि आप समझ सकते हैं चौदह जुलाई मतलब छः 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 और, और यहाँ पर बीस हो जाएगा, फिर आपका पच्चीस, मतलब आप समझ सकते हैं कि आपके पास पंद्रह सोलह दिन और टाइम रहेगा फॉर्म भरने के लिए। तो इसलिए आप बिल्कुल हड़बड़ाएं ना, टेंशन बिल्कुल ना लें। आप जो है एनसीटी के रिपोर्ट का जो है वेट करें कि इलाहाबाद हाई कोर्ट में किस तरीके से सौंपती है एनसीटी अपना रिपोर्ट, फिर उसके बाद जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट क्या डिसीजन लेता है, तभी जो है वो आप मतलब उसके बाद ही जो है आप फॉर्म भरें और जो कुछ भी करना चाहते हैं आप उसके बाद जो है वो कर सकते हैं। क्योंकि नॉर्मल सी बात है, आप यहाँ पर देख सकते हैं दो लाख बयालीस हज़ार से भी ऊपर सीट हैं आपके उत्तर प्रदेश में गवर्नमेंट और प्राइवेट DElEd कॉलेज को मिलाकर, और अभी तक जो है वो टोटल साठ हज़ार ही लोग फॉर्म भरे। मान लीजिए डेट बढ़ा है, मान लीजिए एक लाख तक फॉर्म चला जाएगा, लेकिन एक लाख तक जाएगा तो आप समझ सकते, मान लीजिए सत्तर से अस्सी हज़ार हज़ार ही जो है वो कैंडिडेट एडमिशन लेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो गवर्नमेंट स्कूल के पाकर जो है वो एडमिशन लेते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट में कम पैसा लगता है और गवर्नमेंट उनको मेरिट के आधार पर नहीं मिल पाता है, तो फिर वो जो है वो छोड़ देते हैं। तो इसलिए जो है वो कम सीट होगा। मान लीजिए कम सीट होगा तो आप जिस भी DElEd कॉलेज में एडमिशन लेंगे तो आपके ऊपर जो है उसका प्रभाव पड़ेगा, आपके ऊपर जो है इधर से ऐड करके फीस, इधर उधर से ऐड करके ये फीस, ये शुल्क, वो शुल्क लगाकर जो है वो ऐड करके लेते हैं। आप एक बार एडमिशन एडमिशन करा लेंगे DElEd कॉलेज में तो फिर आप वापस नहीं आ पाएंगे और किसी न किसी तरीके से आपको फीस जो है वो देना पड़ेगा ही। तो इसलिए मैं यही कहूँगा कि चौदह जुलाई तक जो है वो आप वेट कर लें, उसके बाद ही जो है जो कुछ भी डिसीजन होता है इलाहाबाद हाई कोर्ट में, जो कोई भी ऑर्डर होता है, जो कोई भी डिसीजन होता है, तो हम खुद जो है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि आप यहाँ पर पेपर में भी देख सकते हैं। पच्चीस जुलाई तक जो है वो आपकी डेट बढ़ चुकी है, जो कि इसका DElEd का इस समय क्या कंडीशन है आप खुद जो है वो यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर बताया गया कि चार साल से जो है वो नई सीटें जो हैं वो भर रही हैं, जो कि यहाँ पर निजी कॉलेज के बारे में बताया गया है और गवर्नमेंट के डाइट के बारे में बताया गया। तो चार साल से हालत ख़राब है। कोरोना में 2020 में जो है वो एक भी एडमिशन नहीं हुआ था, दो और फिर 2021 में भी जो है बहुत कम एडमिशन हुआ था, फिर कभी सीट ही शून्य चली गई थी और फिर इन साल जो है वो इस तरीके का हाल है। तो बिल्कुल आप सोच समझ कर ही कोई डिसीजन लें, क्योंकि क्या है कि इस तरीके से पैसा बर्बाद करने से जो है वो आपको कोई फ़ायदा जो है वो नहीं मिलेगा। तो जो कोई भी डिसीजन ले आप बिल्कुल सोच समझ कर डिसीजन ले। और मैं इसीलिए कह रहा हूँ, बार बार कह रहा हूँ कि चौदह जुलाई तक जो है वो आप वेट कर लें, उसके बाद ही जो है आप जो कुछ करना चाहते हैं, आप DElEd करना चाहते हैं, आप बीएड करना चाहते हैं, उसके बाद ही जो है वो आप डिसीजन लें। क्योंकि नॉर्मल सी बात है, एक बार आप DElEd कर लेंगे या फिर बीएड कर लेंगे, या फिर जिसमें भी एडमिशन लेंगे तो आप समझिए कि आपका ये जो लाइफ है ये तो लाइफ मतलब ख़त्म ही हो जाएगा। वैसा नहीं है कि फिर किसी तरीके से पैसा जुटा कर आपने बीएड कर लिया फिर DElEd कर लिया तो फिर उसके बाद जो है पैसा जुटा कर आप बीएड करेंगे या फिर DElEd करेंगे, उतना किसी के पास उम्र नहीं है और ना ही किसी के पास उतना पैसा है और ना ही कोई जो है उतना दिन तक पेशेंस जो है वो रखेगा। तो इसलिए जो है मैं फिर एक बार कहूँगा कि चौदह जुलाई का जो कोई भी फैसला आता है उस फैसले फैसले का वेट कर लीजिए कि बीएड प्राइमरी में अंदर होता है या फिर बाहर होता है या फिर जो कुछ भी होता है, आप चौदह तारीख चौदह जुलाई के बाद ही जो है आप फॉर्म भरिए। तो फ्रेंड्स यहाँ था DElEd को लेकर, और बता दें एक बार कि 25 जुलाई तक जो है इसका रजिस्ट्रेशन करने का लास्ट डेट जो है वो है। बाकी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बात यहाँ है पेमेंट करने के लिए। तो बाकी जो कोई भी अपडेट वगैरह होता है तो हम शेयर ही कर देते हैं। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.